क्वेशन के रहा है कि एक आदमी 18 रुपे खर्च करता है प्रती महा चार महने के लिए फिर 2000 रुपे खर्च करता है अगले 8 महीना सेव करता है वो 56 रुपे तो कहता है कि उसकी एवरेज मंतली इंकम बता हो तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जितना पैसा उसने इस्पेंड किया उसको एड करेंगे और उसमें एड करेंगे यह उसकी सेविंग्स फेल से डिवाइ इन्टो 4 देट इस इक्वल तो 7200 ठीक है उसी तरीके से अगले 8 महीने के एक्सपेंडीचर का जो सम आने वाला है वो क्या आने वाला है 2000 इन्टो 8 देट इस इक्वल तो 16000 ठीक है अब इसको अगर हम एड कर दें तो हमें क्या मिलेगा 200 यह हो जाएगा 6 6 12 13 3 और 1 2300 23000 200 मिल यह क्या होगे एक्सपेंडीचर की कॉस्ट हो गई इतना उसने पैसे इस्पेंड किया लेकिन उसने कुछ सेव भी किया कितना है 5600 सेविंग उसकी कितनी है 5600 की उसकी सेविंग है यह एड कर देते हैं तो वैलू आएगी 006 में 2 जोड़ा तो 8 और यह क्यों जाएगा 8 और जो है उसकी टोटल इंकम होगी पूरे साल की और हमसे क्या पूछ रहा है कि मंतली इंकम बताओ तो एवरेज मंतली इंकम क्या हो जाएगी इस 28800 में अगर हम 12 से डिवाइड करते हैं तो हमें जो वैलू निकल जाएगी वो क्या हो जाएगी वो हमें देगी मंतली एवरेज म cancel करें, तो कितने time जा रहा है, 2 times, that is 24, बचे की जो value क्या जाएगी, 48 हो जाएगी, इतमींस यह 4 times जाएगा, तो total कितने time जाएगा, 2400 times जाएगा, that is option 3, इस question का सही answer है.